नमस्कार साथियों साथियों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस है। ठीक है साथियों, उनतीस जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस या internationaltigerday मनाया जाता है। तो दोस्तों आज के इस अवसर पर हम बाघ से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में चर्चा करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक अवश्य देखें। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, विश्व बाघ दिवस। दोस्तों विश्व बाघ दिवस कब मनाया जाता है? उनतीस जुलाई को। भारत में भारत में बाघ संख्या का ह्रास और कारण। एक अनुमान के अनुसार वर्ष 1875 से 1925 के बीच भारत में लगभग अस्सी हजार बाघ मारे गए थे। बढ़ती मानव जनसंख्या, कृषि विस्तार और वनों की कटाई ने बाघों के आवासों को खत्म करना शुरू कर दिया था, जिससे 1940 के दशक में बाघों की संख्या में तेजी से गिरावट शुरू हुई। 1980 के दशक में अनियंत्रित अवैध शिकार ने बाघों की संख्या में गिरावट को और तेज कम तेज कर दिया था। ठीक है, बाघ संरक्षण हेतु भारत के कुछ प्रयास, आइए दोस्तों देखते हैं। बाघ के संरक्षण के लिए शुरुआती दौर में कई सरकारी प्रयास, शिकार पर प्रतिबंध और गांवों में जागरूकता अभियान आदि शुरू किए गए थे। भारत ने वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में आधिकारिक तौर पर बाघ के शिकार पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। बाघ संरक्षण के प्रति जागरूकता बढ़ाने के उद्देश्य से हर वर्ष उनतीस जुलाई को विश्व बाघ दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है दोस्तों? उनतीस जुलाई को विश्व बाघ दिवस। इस दिन की शुरुआत वर्ष 2010 से हुई थी, जब तेरह बाघ आवासों वाले देश टी टी इंटू दो वर्ष 2022 तक बाघों की संख्या को दोगुना करने का लक्ष्य। ठीक है, बाघों की संख्या को दो गुना करने का लक्ष्य के उद्देश्य से एकजुट हुए थे। कब दोस्तों? 2010 में। अखिल भारतीय बाघ अनुसंधान संख्या 2022। अखिल भारतीय बाघ अनुमान या संख्या 2022। भारत में वर्तमान बाघों की संख्या तीन हज़ार एक सौ सड़सठ है, जो वर्ष 2018 में दो हज़ार नौ सौ सड़सठ थी। वर्ष 2014 से 18 के दौरान संख्या वृद्धि धीमी होकर 6.7 परसेंट लगभग 33 परसेंट हो गई। बाघों की इस गणना में भारत के 20 राज्यों के वन्य आवासों को शामिल किया गया था।
मध्य भारत के बाद उत्तर में शिवालिक और गंगा के बाद के गंगा के बाढ़ के मैदानों में बाघों की संख्या में पर्याप्त बढ़ोतरी हुई। वहीं पश्चिमी घाट में बाघों की संख्या में गिरावट आई है। नेक्स्ट देखते हैं। प्रोजेक्ट tiger की मदद से भारत के भारत ने लगभग पिचहत्तर हजार आठ सौ वर्ग किलोमीटर में विकसित तिरपन tiger रिजर्व निर्मित किए हैं, ठीक है, किए गए हैं। बंगा, बंगाल बाघ। दोस्तों अब जो tiger हैं, जो बाघ हैं, उनके बारे में देखते हैं, उनके बारे में कुछ अपन जानते हैं, ठीक है। बंगाल बाघ, पेंथेरा टाइग्रिस टाइग्रिस, ठीक है, इसे भारतीय बाघ या रॉयल बंगाल tiger भी कहा जाता है। यह भारतीय उपमहाद्वीप का मूल निवासी है। वर्तमान में यह भारत, बांग्लादेश, नेपाल और भूटान में पाया जाता है। यह बाघ की एक प्रमुख प्रजाति है और यह जंगल में पाए जाने वाला सबसे बड़ा बाघ है, ठीक है। बंगाल tiger लुप्तप्राय सूची में है। दोस्तों जो बंगाल tiger है वो लुप्तप्राय सूची के अंतर्गत शामिल किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं। कई क्षेत्रों में बाघ संकट बढ़ रहा है, जिससे झारखंड और आंध्र प्रदेश, जिसमें झारखंड और आंध्र प्रदेश जैसे राज्य शामिल हैं, जहां गंभीर संरक्षण प्रयासों को बढ़ाने की जरूरत है। बाघ और उनका संरक्षण। परंपरागत रूप से बाघों की आठ उप प्रजातियां मानी जाती है, जिसमें से तीन विलुप्त हो चुकी हैं। बंगाल बाघ, बंगाल बाघ, अमूर बाघ, दक्षिण चीन बाघ, सुमात्रा बाघ, कैस्पियन बाघ, जावा बाघ, पाली बाघ और इंडो चीनी बाघ, ठीक है। संरक्षण की संरक्षण की स्थिति। भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अनुसार सूची एक के अंतर्गत संरक्षण की स्थिति को उजागर किया गया है। I U I U C N red data book में सूची में लुप्तप्राय वन्य जीवों को रखा गया है। सी I T S परिशिष्ट एक, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट देखते हैं। ठीक है दोस्तों, आज का सेशन हमारा यहीं समाप्त होता है। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लाइक अवश्य करें, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। तो दोस्तों हमारा channel K R Yadav eight seven double six, इस चैनल को दोस्तों आप सब्सक्राइब अवश्य करो। इसको Facebook पर फॉलो कर सकते हो, Instagram पर भी फॉलो कर सकते हो। दोस्तों एक दूसरा चैनल है उसको भी आप सब्सक्राइब अवश्य करो, officialinformation24। ठीक है दोस्तों, ये दोस्तों इस चैनल पर जो गवर्नमेंट की प्रमुख योजनाएं हो गई, जो समाचारों और न्यूज न्यूज चैनलों पर जो विशिष्ट तथ्य हैं उनकी इन्फॉर्मेशन हो गई। तो दोस्तों ऐसे जो गवर्नमेंट से जुड़े हुए प्रोजेक्ट हैं उनकी जानकारी हो गई, इन सब की इस चैनल पर न्यूज़ डाली जाती है और वो एक डिजिटल तरीके से डाली जाती है। ठीक है, तो दोस्तों इसको आप Facebook, Instagram और यूट्यूब पर फॉलो कर सकते हो। तो दोस्तों ऐसे ही नए नए वीडियो हम लेकर आते रहेंगे। तो दोस्तों बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल के साथ। दोस्तों जल्द ही हम नए टॉपिक पर नए अंदाज में वीडियो लेकर आएंगे। तब तक बने रहिए। जय हिंद, जय भारत।